नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vikas physical education study पर। मैं आपका साथी विकास लगातार खेल व शिक्षा की जानकारी के लिए बना हुआ आपके साथ। भाई एक और थोड़ा सा पॉजिटिव बात सुनने में आ रही है, आगे dsssb की वैकेंसी दोबारा आएंगी कुछ, ये भी सुनने में आ रहा है, आपके लिए अच्छा है भाई। ये भाई लाइफ में हार जीत तो लगी रहती है दोस्तों, एक दो एग्ज़ाम से कुछ नहीं होता। लाइफ में इम्पोर्टेंट है लड़ते रहना। हार जीत जो लगातार लड़ता रहेगा एक दिन ज़रूर सफलता प्राप्त कर लेगा। भाई हमारे गुरुजी हैं प्रवीण जी, उन्होंने दस नेट क्वालिफाई थे, दस साल बाद जाकर जॉब मिली है। दस साल कितना लंबा संघर्ष रहा होगा उनका। तो हार आपको माननी नहीं है, लगातार बने रहिए, परमात्मा आपके एक एक पल का जो आपने मेहनत की है उसका हिसाब देगा। चलो दोस्तों शुरू करते हैं टेस्ट सीरीज नंबर बत्तीस। खेल नैतिकता पर केंद्रित होती है, जो मानव को उत्कृष्ट, मानव की उत्कृष्टता की एक अभिव्यक्ति है। भाई इनमें से कौन सी चीज़ खेल नैतिकता पर निर्भर करती है जो मानव की उत्कृष्ट अभिव्यक्ति, उत्कृष्टता की यानी कि अच्छाई की एक अभिव्यक्ति है। Sport ethics is focused on which is an expression of human excellence. मानवता की अच्छाई की एक अभिव्यक्ति क्या है भाई इनमें से? खेल भावना को बनाए रखना, समायोजन होना, संतुलित व्यवहार, खेल में समानता। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा खेल भावना को बनाए रखना। खेल को खेल की भावना से खेलना ये खेल नैतिकता पर केंद्रित होती है, जो मानव की एक उत्कृष्टता की एक अभिव्यक्ति है, यानी कि मनुष्य की एक अच्छाई की अभिव्यक्ति होती है खेल भावना। किसी को ना नुकसान पहुंचाते हुए, खेल के नियमों का पालन करते हुए, दूसरों का सम्मान के साथ खेलना और किसी को चोट या बैर भाव, द्वेष की भावना से न खेलना ही खेल भावना है। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, उत्तेजना और निष्पादन के बीच पर्यवेक्षक संबंध का वर्णन करती है। Describes the observed relationship between arousal and performance. उल्टा वी पैटर्न, उल्टा यू परिकल्पना, एकल संसूचन परिकल्पना, मानसिक परिकल्पना। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो है उल्टा यू परिकल्पना। आपको ये याद रखना, थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन है, ये नेट लेवल का क्वेश्चन है भाई, शायद नेट के एग्जाम में ये आया है, पता नहीं मैं कौन से सन में है, ये नेट में आया हुआ था ये क्वेश्चन। आगे चलते हैं, प्रकृति और पोषण के संयोजन का अंतिम परिणाम है। प्रकृति, nature and nature and nature and nature नहीं, नेचर एंड नर्चर, यानी कि प्रकृति और पोषण के संयोजन का एक परिणाम है। विकासात्मक प्रणाली, उच्च निष्पादन, मानव व्यक्तित्व और अंतिम लक्ष्य। तो इसका राइट आंसर है भाई, आप लगा लीजिए हेरिडिटी गुणा में इन्वायरमेंट, जमा नहीं होगा भाई, अनुवांशिकता गुणा में इन्वायरमेंट से ही मानव का व्यक्तित्व होता है, टोटल पर्सनैलिटी। ये इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं दोस्तों। निम्न में से कौन सा निष्पादन मनोवैज्ञानिक घटकों का एक घटक नहीं है? भाई निम्न में से कौन सा निष्पादन मनोवैज्ञानिक घटकों का घटक नहीं है? दार्शनिक लक्षण, व्यक्तित्व, पर्सनैलिटी में क्या क्या आ गया भाई? पर्सनैलिटी जो स्पोर्ट्स परफॉर्मेंस है वो भी टोटल पर्सनैलिटी का एक बायो प्रोडक्ट है, आपको ये याद रखना है। तो भाई मनोवैज्ञानिक घटकों में आ गया ये भी, और दांव पेच, तकनीक, तो इनमें से ये तीनों आ गए भाई। और दार्शनिक लक्षण है जो वो मनोवैज्ञानिक घटकों का एक घटक नहीं है। टोटल पर्सनैलिटी, दांव पेच, टेक्निक, ये सभी क्या है भाई? साइकोलॉजिकल कॉम्पोनेंट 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 हैं। और खेल परफॉर्मेंस भी व्यक्तित्व का टोटल पर्सनैलिटी का एक बायो प्रोडक्ट है, आपको ये याद रखना। आगे चलते हैं दोस्तों। निम्न में से कौन सा एक अध्ययन का नियम नहीं है? लॉ ऑफ लर्निंग पहले बता देता हूँ किसने दिए, थारनडाइक ने। थारनडाइक ने दिए सीखने के नियम, और ग्रुप फैक्टर थ्योरी भी थारनडाइक ने दी। लॉ ऑफ लर्निंग भी थारनडाइक ने दी। थारनडाइक ने एक बिल्ली पर प्रयोग किया था भाई। तो तैयार का नियम, लॉ ऑफ रेडीनेस, तत्परता का नियम भाई, अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम, प्रभाव के नियम को ही संतोष का नियम भी कहा जाता है भाई, ठीक है। तो इनमें से कौन सा नियम नहीं है? तो ये ऊपरले तीनों हैं और जागरूकता का नियम भाई लॉ ऑफ लर्निंग नहीं है। और थारनडाइक ने तीन मुख्य नियम दिए और पांच गौण नियम दिए, आपको ये भी याद रखना है। आगे चलते हैं दोस्तों। अगला है व्यायाम के बाद क्या अंदर लेना यकृत और मांसपेशी के ग्लो ग्लाइकोजन भंडारों को पुनर्भरण के लिए आवश्यक है।
Replete liver and muscle glycogen stores, भाई यानी कि लीवर और मांसपेशियों का जो दोबारा ग्लाइको ग्लाइकोजन के भंडारण के लिए क्या आवश्यक है? प्रोटीन, विटामिन, पोषण, कार्बोहाइड्रेट। तो इसका राइट आंसर है कार्बोहाइड्रेट, ये इसका राइट आंसर है। प्रोटीन की खोज जे ब्रिजिलियास ने की थी भाई, विटामिन की कैजिमर फंक ने 1912 में, और लिग्निन की आवश्यकता बताई थी। कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा का भी मुख्य, ऊर्जा का मुख्य स्रोत है और एनर्जी का ग्लाइकोजन के रूप में ये जमा होती है जो ग्लूकोज में परिवर्तित होकर हमारा शरीर इसके काम लेता है। आगे चलते हैं दोस्तों। हृदय के किस कक्ष से एरोटा, एरोटा क्या है भाई? एरोटा सबसे बड़ी धमनी है, महाधमनी है एरोटा। ये किस, इसमें कैसा रक्त होता है जो पूरे उसमें शुद्ध रक्त भेजती है? दायां निलय, बायां निलय। दाएँ निलय में क्या होगा भाई? अशुद्ध रक्त होगा। दाएँ आलिंद में भी अशुद्ध रक्त होगा। दायां, बायां निलय और बायां आलिंद, इनमें से आपको एक में आगे दो तो ये नहीं होंगे भाई, दायां तो कट गया क्योंकि इनमें अशुद्ध होगा। इनमें सुपीरियर इन्फीरियर वेन कोवा लाएँगी दाएँ आलिंद में और फिर वो दाएँ निलय में, उसके बाद फेफड़ों में और शुद्ध होकर आप बाएँ आलिंद में, और बाएँ आलिंद से गा बाएँ निलय में, और यहाँ से ही लेफ्ट वेंट्रिकल से ही एरोटा नामक महाधमनी पूरे शरीर को रक्त देती है। कार्डिक साइकिल 0.8 सेकंड में पूरा होता है, आपको ये भी याद रखना है। एवी नोड और एस ए नोड दाएँ आलिंद में होते हैं भाई, ये आपको ये भी याद रखना है। और बाएँ निलय से एरोटा नामक महाधमनी पूरे शरीर में रक्त पहुंचाती है। और पल्मोनरी धमनी कहाँ से जुड़ी है? राइट निलय से, यानी कि भाई राइट वेंट्रिकल से। आपको याद रखना, उसमें अशुद्ध रक्त होता है जो फेफड़ों में ले जाती है, आपको ये याद रखना है। लाल रक्त कणिकाओं का आरबीसी, आरबीसी का मुख्य काम है भाई ऑक्सीजन ढोना, ठीक है भाई। रक्त का लाल रंग हीमोग्लोबिन के कारण होता है और आरबीसी का निर्माण बोन मैरो में होता है। तो इनका जीवन काल आसान क्वेश्चन है, 130 दिन से अधिक नहीं, 155 से 90 से नहीं, 120 से। आप अपना आंसर लगा लीजिए, तो इसका राइट आंसर है 120 दिन आरबीसी का जीवन काल होता है। और भाई डब्ल्यूबीसी का 2 से 12 के बीच में है, स्टैंडर्ड 3 से 5 देते हैं भाई, और वैसे 2 से 12 है। निलय और आलिंद का शिथिलन यानी कि संकुचन प्रकुचन या प्रकुचन संकुचन होता है सिकुड़ना और प्रकुचन होता है फैलना। शिथिलन यानी कि रिलैक्स, रिलैक्सेशन ऑफ आर्टिया आर्टिकल और Atria and ventricles called. तो भाई निलय और आलिंद की शिथिलन की रिलैक्स अवस्था को क्या कहा जाता है? आसान है भाई, हृदय की फुसफुस, हृदय का डायस्टोल, हृदय का सिस्टोल। सिस्टोल होता है प्रकुचन या संकुचन और प्रसारण होता है डायस्टोल। इसमें सिस्टोल में लागे हैं जीरो पॉइंट तीन सेकेंड और डायस्टोल में लागे हैं, लगते हैं वही कितना, जीरो पॉइंट पाँच second. Total cardiac cycle standard मानी गई है आठ, जीरो पॉइंट आठ, वैसे तय जीरो पॉइंट छः से एक सेकेंड या हाँ जीरो पॉइंट छः से एक सेकेंड, लेकिन जो स्टैंडर्ड है वो जीरो पॉइंट आठ सेकेंड है कार्डिक साइकिल। और भाई जो रक्त परिसंचरण होता है वो दो प्रकार का होता है, एक तो होता है पल्मोनरी और एक सिस्टमेटिक। तेईस सेकंड का उसमें समय लगता है। तो डायस्टोल संकुचित होने में कम टाइम लगेगा और फैलने में ज़्यादा, तो इसका जो राइट आंसर है जो आराम की अवस्था में ज़्यादा प्रसारण डायस्टोल, इसका राइट आंसर है। भाई इसके रिलैक्स की अवस्था कौन सी है? डायस्टोल। और हृदय का अध्ययन कार्डियोलॉजी कहलाता है। हृदय की तीन परतें हैं, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम। मांसपेशी की परत है मायोकार्डियम, जो सबसे बड़ी परत है, और इसके बीच में होता है सेप्टम, आपको ये भी याद रखना है। युवा खेल कूद के साथ जुड़ा परिणामों को संचालित करने में एक महत्वपूर्ण जोखिम कारक है। इनमें से युवा खेलकूद के साथ जुड़ा परिणामों में संचालित करने में एक महत्वपूर्ण कारक है। इनमें से कौन सी चीज़ है भाई ऐसी जो जोखिमपूर्ण है? आयोजन करना नहीं भाई, खेलना नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं, तो नेतृत्व करना ही जोखिमपूर्ण एक कारक है। आपको ये याद रखना, ये इसका राइट आंसर है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है, दूसरों को हानि पहुंचाने की मंशा से किया गया व्यवहार। आसान क्वेश्चन है भाई। दबाव नहीं होगा, तनाव नहीं होगा, उत्तेजना या आक्रामकता। उत्तेजना दूसरी चीज हो जाएगी, तो आप इसका आसान क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर है आक्रामकता। ये भाई किशोरावस्था में थोड़ा ज़्यादा होती है, जब टेस्टोस्टेरोन हार्मोन पीक पर होता तो आक्रामक हो जाता है खिलाड़ी भी। और जो आगे चलते हैं, खेल कूद लोगों के लिए क्या करता है? खेल कूद लोगों के लिए क्या करता है? आप अपना आंसर लगाइए। पहले सामाजिकरण, पहचान को पुख्ता करना, समग्र प्रबुद्ध, कलेक्शन, कलेक्टिव कॉन्शियस और भाई उपरोक्त सभी। तो खेल कूद सामाजिकरण भी करेगा भाई, पहचान को पुख्ता भी करेगा, बिल्कुल ठीक है भाई, पहचान भी देता, अच्छा खिलाड़ी होगा था, और सामाजिकरण सोशलाइजेशन भी करेगा और समग्र प्रबुद्ध भी। तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर है, क्योंकि खेल से भाई पहचान भी मिलती है, हमारा सामाजिक विकास भी होता है, मानसिक, आर्थिक, बौद्धिक, भाई हर एक प्रकार का ऑल ओवर डेवलपमेंट खेलकूद से होता है। आगे चलते हैं दोस्तों, एक छोटे व्यायामी के लिए, यंगर एथलीट के लिए अधिक प्रभाव और ग्रहणक्षम होते हैं। भाई एक जो नए बच्चे हैं, यंगर एथलीट हैं, उनके लिए क्या होगा भाई? बाह्य प्रभाव है, समूल्यांकन, प्रेरणा, व्यक्तिगत मतभेद। व्यक्तिगत मतभेद भी नहीं कर पाएंगे और भाई समूल्यांकन भी, क्योंकि छोटे हैं। अब होगा, अब रह गए दो, बाह्य प्रभाव और मोटिवेशन। तो ये तो भाई मैंने खुद आजमा के देखा है, मोटिवेशन अगर बच्चों को दी जाती है तो वो उनके जो काम में बहुत ज़्यादा प्रभावशाली वो काम करते हैं। तो इसका राइट आंसर है मोटिवेशन, क्योंकि आंतरिक प्रेरणा इन पर लागू नहीं होती तो बाहरी प्रेरणा ही बच्चों पर लागू होती है। आपको ये याद रखना है। खेल कूद का सामाजिक महत्व है लोगों को साथ लाना, राष्ट्रों को अलग करना। अलग करना तो खेल का महत्व है ही नहीं, भी निष्पादन बढ़ाना ये भी हो सक, हो सकता है, लेकिन सामाजिक महत्व पूछा है भाई, परफॉर्मेंस बढ़ाना नहीं, दूसरों को प्रभावित करना ये भी नहीं होगा। तो इसका राइट आंसर है लोगों को साथ लाना, खेल कूद में सोशलाइजेशन का। आगे चलते हैं, क्योंकि भी खेल विभिन्न जातियों, धर्मों, राज्यों, जिलों, खंडों, देशों के भी खिलाड़ियों को एक साथ जोड़ने का काम करता है क्या? खेलकूद। आगे चलते हैं दोस्तों। एक उद्दीपक को न्यूनतम संभव समय में प्रतिक्रिया देने की क्षमता है, ability to react stimuli stimulus in the shortest possible time, यानी कि कम से कम समय में प्रतिक्रिया देने की क्षमता क्या है भाई? प्रतिक्रिया गति यानी कि रिएक्टिव स्पीड, पावर, आवर्ती गति, उपरोक्त सभी। तो इसका जो राइट आंसर है, आप अपना आंसर लगा लीजिए, प्रतिक्रिया गति। कम से कम समय में प्रतिक्रिया देने की क्षमता हो, प्रतिक्रिया गति यानी कि भाई रिएक्शन स्पीड। आगे चलते हैं दोस्तों। कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन क्या होता है भाई? कोऑर्डिनेशन में होता है शरीर के अंगों और मस्तिष्क के बीच में तालमेल। कोऑर्डिनेशन एबिलिटी अभ्यासों द्वारा विकसित की जाती है, शक्ति प्रशिक्षण द्वारा नहीं भाई। कोऑर्डिनेशन इतना नहीं हो सकता ज़्यादा, होता तो इन सभी से है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा होगा वो फुर्ती से भी भाई हो सकता है, लेकिन इतना नहीं, गति से भी। लेकिन इनका इसका जो कोऑर्डिनेशन का जो कोऑर्डिनेशन किसके द्वारा वो होगा भाई, विकसित होगा संतुलन के द्वारा, बैलेंस के द्वारा, क्योंकि बैलेंस में बॉडी और माइंड को दोनों को ही मिलाकर काम करना पड़ेगा, आपको ये भी याद रखना है। और फुर्ती होगी भी स्पीड में ही शरीर की जो स्थिति को बदलना, वो फुर्ती और स्पीड होता है भाई कार्य में लिया गया समय, कम से कम कितनी टाइम में मनुष्य ने काम किया है। आगे चलते हैं दोस्तों।
एक बल के परिणाम स्वरूप आवेग मोमेंटम में परिवर्तन जो बल के गुणनफल प्रोडक्ट के रूप में मापा जाता है। भाई कोई भी एक बल का परिणाम स्वरूप किसी भी बल के कारण भाई मोमेंटम में गति में परिवर्तन क्या कहलाता है? सम क्या क्या समय के गुणनफल के रूप में मापा जाता है। क्या है भाई? शक्ति नहीं भाई, संवेग नहीं, उद्दीपन नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है उद्दीपन, स्टिमुलेंस होगा, बाहरी कुछ चीज़ भाई उद्दीपन और संवेग होते हैं मनुष्य के आंतरिक, वो बल के परिणाम स्वरूप नहीं होते। गति, तो इसका राइट आंसर है स्पीड, आपको ये भी याद रखना है। किसका सिद्धांत, विच थ्योरी बेस्ड, किसका सिद्धांत यानी खालिस्तान का सिद्धांत अनैच्छिक क्रियाओं की संकल्पना पर आधारित है। Which theory based on concept of reflex, किसका भाई? पावलोव, न्यूटन, मॉर्गन। मॉर्गन ने, एडमसन था, मॉर्गन ने क्या दी भाई? सर्किट प्रशिक्षण विधि। कब भाई? उन्नीस सौ तिरपन में। न्यूटन ने क्या दिए भाई? गति के नियम, लॉ ऑफ स्पीड, गति के नियम न्यूटन ने अपनी पुस्तक प्रिंसिपिया, प्रिंसिपिया में दिए। न्यूटन का पहला नियम है जो बता था, इससे पिछले क्वेश्चन में नहीं बता कि भाई बाहरी आवा, बाहरी आवेग के बिना ना तो कोई चीज़ गति में आएगी बाहरी बल के बिना, और ना ही कोई गतिमान चीज़ बल के बिना रुकेगी। तो न्यूटन का जो पहला नियम है वो है जड़त्व का नियम, दूसरा है त्वरण या संवेग का नियम। यानी कि पहला है जो भाई कोई भी जो वस्तु है वो बाह्य वेग के बिना नहीं आगे जाएगी और जो गति में है वो बिना बाह्य बल की नहीं रुकेगी। और जो भाई तीसरा कृति क्रिया की प्रतिक्रिया का, भाई आप बॉल को फेंकोगे दीवार पर जितनी तेज वो वापस लगकर उसी से आएगी। तो इसका जो राइट आंसर है भाई ये तो होंगे नहीं दोनों, तो उपरोक्त में कोई नहीं, ये भी नहीं होगा। पावलोव, पावलोव की theory based of concept reflex, मानव की पावलोव का सिद्धांत अनैच्छिक क्रियाओं की संकल्पना पर आधारित है। क्लासिकल थ्योरी, क्लासिकल थ्योरी किसने दी हुई? पावलोव ने। dsssb में बहुत बार पर पिटा पिटा प्रश्न है। और कंडीशनिंग थ्योरी, सामान्यीकरण का सिद्धांत भी पावलोव ने दिया, आपको ये याद रखना। वृद्ध चक्कर, माइक मैक्रोसाइकल, भाई जो माइक्रो होता है वो सात से दस दिन दिनों में होता है, मेजो होता है तीन से छः सप्ताह मेजो, और एक सप्ताह लगा लो, एक सप्ताह ये क्या हो गया माइक्रो, तीन से दस दिन में माइक्रो आ गया, सात से दस दिन है वजह से छः से बारह में तो व्रत है तो छः से बारह माह या इससे अधिक भी हो सकता है भाई मैक्रो साइकिल, आपको ये याद रखना है। आगे चलते हैं। J F William, J F William के अनुसार शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य उपलब्ध कराना है। भाई शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य गुण गुणवत्तापूर्ण अनुभव, शारीरिक नींव, संतुष्टि, ये भी कराते हैं, लेकिन भाई इनके अनुसार क्या है, ये बाकी काम भी करती है, लेकिन जे एफ विलियम के अनुसार क्या है भाई आपको ये बताना है। आप चलो भाई आप पर ही छोड़ देता हूँ ये क्वेश्चन, आपको बताना है जे एफ विलियम के अनुसार शारीरिक शिक्षा का उद्देश्य क्या उपलब्ध करवाना। कुशल नेतृत्व, ये भी शारीरिक शिक्षा करवाती है भाई, गुणवत्तापूर्ण अनुभव, अनुभव भी प्राप्त होते हैं हमें, और शारीरिक नींव भाई शारीरिक नींव भी, शारीरिक काम भी होता है, और संतुष्टि, हाँ शारीरिक शिक्षा भी संतुष्ट भी होते हैं आदमी हम अपनी परफॉर्मेंस से। तो आपको इसका जो आंसर है वो बताना है कमेंट में। तो दोस्तों हमारा ये टॉपिक ना ये क्वेश्चन सीरीज यहीं समाप्त होती है। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत।